गायत्री महामंत्र एक बार मेरे साथ दोहराओ। ओम भूर्भुवः स्वः तस्य वितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। संकल्प शक्ति के चमत्कारों की बात आज आपसे करेंगे और शुरू करने से पहले ही मैं आज आपको बता देना चाहूंगा, आज के प्रवचन को बड़े ध्यान से सुनना, इसकी अपनी विशेषताएं हैं। एक बात और कहूंगा, उनको निश्चित रूप से फायदा होगा जिन्होंने अब से पहले के प्रवचनों को सुनकर के और उनका पालन किया होगा। आज एक बात कह रहा हूं, ध्यान से सुनना। व्यक्ति की अपनी एक संकल्प शक्ति होती है जिसको व्यक्ति अपनी इच्छित अवस्था के अनुसार इच्छित दिशा में उसका प्रयोग करता है। अपनी ही शक्ति का अपनी इच्छित दिशा में प्रयोग करता है। आमतौर से ऐसा नहीं होता कि हमारा जो सचेतन मस्तिष्क है वो शरीर पर सीमित आधिपत्य जमाए। एक एक शब्द को पकड़ना, ऐसा नहीं हो सकता कि जो हमारा सचेतन मन है वो अपना सीमित हक जमाए। इतिहास इस बात का साक्षी है कि बाप के बेटा ने बाप के ऊपर राज किया और बाप की सत्या को हत्या लिया।
ये किसका कारण है? सचेतन का असीम अधिकार जमाना, सचेतन का असीम अधिकार जमाना, उसके कारण ऐसा हुआ। हाथ पैर की हलचलें सचेतन के अनुसार ही होती हैं। कमाने खाने से लगा करके दैनिक जितनी भी दिनचर्या है वो सचेतन के आधार पर ही होती है। इतने पर भी ये कहा जा सकता है कि अवयों अवयवों की जो गतिविधियां हैं, जो हमारे अंदर काम करते हैं, उसके मस, उसके ऊपर हमारे मस्तिष्क का कोई नियंत्रण नहीं है। आपकी सांस पर, आपके विचार पर, आपके हृदय पर और दूसरे विभिन्न जो अंग आपके शरीर में हैं, उसके ऊपर सचेतन की कोई पकड़ नहीं है। वे अचेतन के निर्धारण का अनुगमन करते हैं, अचेतन के निर्धारण का अनुगमन करते हैं। रक्त संचार, श्वास पर श्वास, अंकुचन प्रकुचन, निमेष उन्मेष, इन सब पर मस्तिष्क का कोई नियंत्रण नहीं है। मैं फिर से कहूंगा, जब व्यक्ति भौतिक क्षेत्र पर अपने प्रभाव को डालता चला जाता है तो उसका आत्मिक जो क्षेत्र है वो कमजोर पड़ता हुआ चला जाता है। दोबारा से बोलूंगा, आदमी भौतिक सफलताओं को ही अपना जीवन, मैंने कल बताए थे जीवन के दो उद्देश्य बताए थे। एक जीवन का लक्ष्य बताया था कमाना और खाना, जिसके अंतर्गत शान, शौकत, वैभव, ये सब सम्मान, ये चीजें भी आती हैं। और दूसरा बताया था जीवन का लक्ष्य, जिसमें आपका मान, मर्यादा, आपका व्यवहार, आपके संस्कार, यानी कि वो गुण का क्षेत्र है, वो भी आपके जीवन के क्षेत्र में ही आता है।
उनमें किसी भी प्रकार की स्वसंचालित जो गतिविधियों को ना रोक सका जा सके और ना बढ़ाया जा सके। पाचन तंत्र, मल विसर्जन जैसी जो गतिविधियां हैं वो किसी की अनुमति की प्रतीक्षा नहीं करती हैं, बल्कि उनके दबावों के अनुरूप सचेतन को इनकी आवश्यकता के अनुसार व्यवस्था को बनाना पड़ता है। मजबूरी है कि उसको बनाना ही पड़ेगा। मलमूत्र, छींक, हिचकी, खांसी, इनके वेग को कोई रोकना चाहे, आपके सचेतन के हाथ में नहीं है। इनके उभार को आप रोक नहीं सकते। उसी के अनुसार आपको आचरण करना पड़ेगा। आप बंधे हुए हैं, बंधे हुए हैं। मनुष्य का शरीर, इसके बारे में मैंने एक प्रवचन ऑडियो के रूप में दो तीन दिन पहले दिया था, जिसमें मैंने शरीर की आवश्यकता को बताने का प्रयास किया था। मनुष्य शरीर का स्वामी है, ये बात जितनी सच है उतनी ही ये भी सही है कि शरीर की आवश्यकताओं और उमंगों को पूरा करने के लिए विचार तंत्र को बलपूर्वक बाधित होना पड़ता है। दोबारा से कह रहा हूं, मैंने कहा है मलमूत्र का विसर्जन अगर हो तो उसके दबाव के अनुसार सचेतन मन को उसकी आवश्यकता की पूर्ति करने के लिए या कहिए उसका विसर्जन करने के लिए व्यवस्था बनानी ही पड़ती है। वहां उसकी नहीं चलती, वहां पर उसकी नहीं चलती। सोचो, बहुत कुछ सोचो। पेट में भूख लगी हो या नींद की खुमारी आई हुई हो, आप रोक करके देख लीजिए, आप रोक नहीं पाएंगे। आप जप करने जा रहे हैं और शरीर टूटने लग जाता है, उबासी आने लग जाती है, मन नहीं लगता, मन नहीं लगता। आप रोक ही नहीं सकते, आप रोक ही नहीं सकते। ये सचेतन के दबाव हैं जो उसको सहने ही पड़ते हैं, और कोई तरीका नहीं है। मस्तिष्क को ये व्यवस्थाएं जुटाने के लिए विवश, विवश होना पड़ता है। ऐसी दशा में उसे शरीर का गुलाम कहा जाए तो क्या कहा जाए? तोल लो बात को जिसको कहा गया है। अब मैं ये कह रहा हूं, अगर उस गुलामियत को आपको छोड़ना है, सच बताओ आज कौन अपनी इच्छाओं की गुलामियत नहीं कर रहा, अपने शरीर की गुलामियत नहीं कर रहा? परतंत्रता तो वहीं से शुरू होगी जहां इनसे स्वतंत्रता मिले। मुक्ति तो तभी होगी जब आपका इनके ऊपर राज हो जाए। राज तभी तो होगा जब ये आपके नियंत्रण में हो जाएं, तभी तो आपका राज होगा। तो समझ लें, प्रत्यक्ष कर्म ही सचेतन की इच्छा के अनुसार हो सकते हैं। सचेतन की कह रहा हूं, पर इस मामूली मशीन की निजी व्यवस्था पर, आंतरिक हलचलों पर किसी का कोई नियंत्रण नहीं है, किसी का कोई नियंत्रण नहीं है। याद रखना, पाचन रस उत्पन्न हो तो अपच का मरीज दवा दारू खोजने के अतिरिक्त और कौन सा रास्ता निकाल करके लाए? जब पचता ही नहीं तो बाहर का रास्ता उसको ढूंढना ही पड़ेगा। आपको बीपी हो गया, ब्लड प्रेशर हो गया, या मधुमेह यानी कि डायबिटीज आपको हो गई, अनिद्रा आपको रहने लगी, नींद नहीं आती, आपको तनाव रहने लगा। कोई चाहता है इन सब बातों को क्या? कोई इनको बुलाता है क्या? ना जी ना, इनको कोई नहीं बुलाता। फिर ये कहां से आ गए? अनचाहे मेहमान कहां से आ गए? मैंने अभी कहा, सचेतन का नियंत्रण आपकी आंतरिक क्रियाओं के ऊपर नहीं है। एक बार याद दिला देना चाहता हूं, जिस दिन आपको संकल्प दिलाया था उससे पहले के प्रवचनों को अगर आप देखेंगे तो उसमें बताया गया था, रोग, शोक, कलह, जितने भी विकार हैं इन सब को दूर कराने की बात को कहा गया था। परंतु एक बात कल भी कही गई थी, चालीस दिन में तो आप कितने आगे बढ़ पाएंगे ये तो आपके अपने ऊपर है। तीन चार व्यक्तियों के तो फोन आए थे मेरे पास, मैंने कल पूछा था, क्यों पूछा था? अनुष्ठान एक मुसीबत हो गया, अनुष्ठान एक मुसीबत हो गया, तुम्हारी नहीं, सचेतन मन की। उसकी जो छूट थी वो खत्म हो गई। कैसे ये बला कटे? अब बताइए, जो इसको बोझ मान करके कर रहे होंगे तो उनको कितना लाभ होगा। मैंने कल पूछा था, इस क्रम को आगे चलाया जाए नहीं चलाया जाए। लगभग चार व्यक्तियों के तो फोन आए कि इसको क्रम को आगे चलाया जाए, ना का किसी का नहीं आया। अब ये मान लिया जाए कि जो कुछ भी नहीं बोल रहे हैं उनकी समझा जाए ना कर रहे हैं वो। अभी जो बात मैं आपको समझा रहा हूं, जैसे सचेतन का पकड़ आपकी हर शारीरिक मानसिक हर क्रिया पर हो गई और अचेतन प्रसुप्त अवस्था में उपेक्षित पड़ा हुआ है। अभी मैंने कहा आपको मधुमेह हो गया, आपको रक्तचाप हो गया, आपको बदहजमी हो गया, इसका कारण क्या है? इसका कारण एक ही है कि सचेतन पर, सचेतन का इन क्रियाओं पर कोई अधिकार नहीं है। भोग पर तो अधिकार है।
उस भोग के कारण मन की अवस्था चंचल हो गई, वो स्थिर नहीं रह गया और बुद्धि भी गुलामियत करने लग गई। अभी बताया था बुद्धि के बस में कुछ है नहीं, अगर है तो वो एक ही चीज के बस में है, संकल्प के बस में, संकल्प के बस में। अनुष्ठान क्या है? अरे उन कमजोरियों को हटाना जो हमारे सचेतन ने हमारे व्यवहार में, दैनिक जीवन में ला करके घुसा दी, उनको हटाना ही अनुष्ठान है। यानी कि हम अपने आप को उस मूल प्रकृति पर लेकर के चले जाएं जिसके आधार पर भगवान ने ये जीवन जीने के लिए हमको दिया है, उस पर हम लेकर के चले जाएं। आश्चर्य की बात यह है, कहीं बाहर से नहीं, भीतर से जो उपजते हैं बुराई, जो भीतर से उपजती हैं वो उपज रही हैं, पर सचेतन उसमें कुछ कर नहीं पा रहा है। अपने ही खेत में अनचाही फसल उगने का ये कौतुक आए दिन सबको देखना पड़ रहा है। इससे ये पता चलता है कि खेत अपना होने पर भी उसमें खरपतवार उगना या कृषि कीटकों का उत्पन्न होना, किसी दूसरी व्यवस्था के अंतर्गत चला जाना, जो मालिकी का दावा करने वाले परवाह किए बिना अपनी मर्जी करता है, अपनी मर्जी से चलता है। आत्मा का नियंत्रण एक योगाभ्यास है। उसका मूल उद्देश्य यही है कि शारीरिक जितनी भी हलचलें हैं, चाहे वो बाह्य हैं चाहे वो आंतरिक हैं, सब पर उसका नियंत्रण हो। और उस उद्देश्य के लिए जिसके लिए आत्मा इस संसार में आई है, उस उद्देश्य को किसी तरह से पूर्ण कर सके। अगर उसको उद्देश्य को पूर्ण करना है तो मैं आज आपको एक बात बता देना चाहता हूं। उसके तीन रास्ते हैं, तीन रास्ते, तीन रास्ते। एक वह जिसे स्वभाव, आदत, अभ्यास कहते हैं। सभ्यता, संस्कृति इसी को कहते हैं। दोबारा से बोल रहा हूं, जिसमें आपका स्वभाव आता है, आदत आते हैं और अभ्यास, जो आपका स्वभाव है, जो उसमें अभ्यास है, वो इसमें आते हैं। और इसी को सभ्यता या संस्कृति भी कहते हैं। ये बाह्य पक्ष हुआ। आज कौन नहीं बंधा हुआ? मैं सभ्यता और संस्कृति की जिस बात को कह रहा हूं, ना तो सत्य में कोई सभ्यता को जानता है और ना संस्कृति को ही जानता है। आज हम सच को देखो, घर में कोई बाहर से मेहमान आ रहा है, रोज घर में लड़ाई झगड़ा होता है, पर दो, एक दो दिन के लिए मेहमान आया तो सब चुप लगा जाते हैं। यह है सभ्यता, यानी कि दिखावा। आज सभ्यता क्या रह गई है? दिखावा। और संस्कार तो ढकोसला बन गया है। आज पाखंडों को पूजा जा रहा है। आदर्श नाम की कोई चीज व्यक्ति के जीवन में नहीं रह गई। सच्चाई को देखो, सच्चाई को देखो। आज व्यक्ति के जीवन में कोई सच्चाई ढूंढने को नहीं मिलती। इस सच्चाई को पहचान करके देखिए। शिष्टाचार, सज्जनता, नियमितता, इन पर क्या आपकी आत्मा का नियंत्रण है? दिखावा अगर निकल गया तो मैं नियंत्रण मान लूंगा। अगर ये दिखावे के रूप में है, पाखंड के रूप में है, तो आप सत्य को नहीं मानते। और ये सब करामात किसकी है? आपके सचेतन मन की है। एक दायरा बोलते हैं, दायरा, परिधि, उसने सबके ऊपर अपना अधिकार जमा करके लाइन खींची हुई है और आपको उसके बाहर नहीं जाने देगा, उसके बाहर आपको नहीं जाने देगा, उसी में घुमाता रहेगा। कोलू के बैल की सुबेरे लगता है बेचारा, शाम को जब आंख खुलती है तो वहीं का वहीं पाता है। आज वो अवस्था हमारी बनी हुई है।
सच्चाई को देखो भाई, सच्चाई को देखो। अगर इस दायरे को तोड़ना चाहते हो तो बड़ी हिम्मत चाहिए। उस क्षेत्र का, उस कर्म क्षेत्र का अनुशासन का पालन जो कर लेगा वही इस दायरे के बाहर निकलेगा। परंतु मुझे एक बात तो बताओ, आलसी, प्रमादी, गंदे, असभ्य स्तर के व्यक्ति कैसे आचरण करते हैं? जो मैंने बोला है उसको ध्यान से देखो। गंदा, असभ्य, अनुशासनहीन, आलसी, प्रमादी जो व्यक्ति है वो किस तरह के काम करता है? अच्छा, सच्चाई को देखो, अपने को मत देखना। मैंने कहा है इस, इस प्रकृति के जो आदमी है वो किस तरह के काम करते हैं। अब अपने पर तोल लेना। कुरुचि की तो भर्त-, भर्त्सना ही होती है, कुरुचि की तो भर्त्सना ही होती है, रुचि की ही प्रशंसा होती है। मैंने कहा भी था, क्या आपकी रुचि जग गई? अंदर से रुचि जग गई? मैंने अभी स्वभाव की बात आपसे की है, मैंने अभी आपसे सभ्यता और संस्कृति की बात की है, मैंने आदत और स्वभाव की बात आपसे की है, मैंने शिष्टाचार, सज्जनता और नियमितता की बात आपसे की है। अब मुझे बताओ, इसमें कितना आदर्श है? इन सब चीजों में कितना आदर्श है? और आदर्श तब होगा जब उस आदर्श में आपकी रुचि होगी। अभी मैंने कहा कुरुचि, उसकी तो सदा निंदा ही होती है, और जिसकी निंदा होती है उसको प्रताड़ना, भर्त्सना सहनी पड़ती है कि नहीं पड़ती है? आप अपने आप को प्रतिष्ठित नागरिकों में गिन रहे हैं, आप अपने आप को प्रतिष्ठित नागरिक में गिन रहे हैं, पर वास्तव में अपने सचेतन की स्थिति को देखिए, उसने आपको कहां पर पटक करके रखा हुआ है।
एक चमकीली पन्नी का खोल हमने अपने ऊपर चढ़ा करके इसलिए रखा हुआ है कि हम अपनी गंदगी को दबा देना चाहते हैं। अब मैं दूसरा पथ बता रहा हूं, दूसरा विचार दे रहा हूं। अगर आपका अपने विचारों पर नियंत्रण हो गया तो समझ लेना, जो मैंने पिछले दिनों कहा था कि आप लोग एक मिनट की साधना करना शुरू करें और पंद्रह मिनट तक ले जाएं। क्या साधना शुरू करें? अपने विचार को रोकें। ये मैंने आपको काम दिया था। ये जो हमारा ये मस्तिष्क है ना, ये मस्तिष्क, इसके अंदर एक लिबलिबा पदार्थ भरा होता है। लिबलिबा पदार्थ इसके अंदर भरा रहता है और हमारा विचार हिरन और बंदर की तरह से इसमें कुलाचे मारता रहता है, उचक मचक करता रहता है। बेसिर पैर के विचार इसमें उमड़ते रहते हैं। इनमें कितने ही अनर्गल, असंभव, उपासास्पद होते हैं। उनके कारण मस्तिष्कीय शक्ति का अपव्यय होता रहता है। जो पतंगे की तरह से, पटबीजने की तरह से चमकते रहते हैं, चमकते रहते हैं, चमकते रहते हैं और हमें बड़े बड़े ख्वाब दिखाते हैं, परंतु होता कुछ नहीं है। अपनी शक्ति क्षीण होती रहती है। कई बार तो उद्वेग, उन्माद खड़े कर देता है। ऐसे बेतुके लोग किसी प्रसंग में सही सोचने तक में समर्थ नहीं होते, फिर वो महत्वपूर्ण काम कैसे कर सकते हैं? महत्वपूर्ण कार्य वो कैसे कर सकते हैं? इसकी आशा कैसे की जाए? इसलिए बहुत अच्छे से आपको कह रहा हूं, जो पिछले दिनों कहा था, आप साधना करिए, सुनने तक से काम नहीं होगा। अब साधना करिए, अपने विचारों का नियंत्रण, इसी को मनोनिग्रह कहते हैं। अपने विचारों का नियंत्रण, इसी को मनोनिग्रह कहते हैं, मनोनिग्रह।
विचारों को बस में कर लो, मन के वेग को अपने बस में कर लो, लाभों का और अध्यात्म का जितने भी सुविस्तृत महात्म्य बताए गए हैं, जो भी इस दुनिया में बड़ा चढ़ा कुछ बताया गया है, वो आपके पास होगा, वो आपके पास होगा। अचेतन की क्रियाओं पर आपका नियंत्रण इसलिए नहीं है कि शक्ति तो बाह्य क्षेत्र में ही खपती जा रही है। अगर किसी तरह से उसको आप रोक के आंतरिक क्षेत्र पर लेकर के जाएं तो आपके अंदर एक विशेषता पैदा होने लग जाएगी उस शक्ति के अंदर खपने से। मनोविज्ञान की दृष्टि से नियमन के लिए प्रशिक्षण और वातावरण बनाने के लिए प्रयत्न करना पड़ता है। इसको ब्रेन वॉशिंग कहते हैं, ब्रेन वॉशिंग। यही अनुष्ठान क्या है? अरे अनुष्ठान क्या है? गुरु की कृपा आपको मिल रही है। ये ब्रेन वॉशिंग ही तो है आपकी कि आपकी सोच बदल गई। अरे ये ब्रेन वॉशिंग जो है मन की धुलाई है, ये इसका वैज्ञानिक पक्ष है जो आपसे कराया जा रहा है। साहित्य और कला के प्रशिक्षण और प्रचार के अनेक उपचार इसी उद्देश्य के लिए समाज में पैदा किए गए हैं, जिससे समाज में सभ्यता का विकास हो सके और उसके लिए शिक्षा प्रणाली को शिक्षा प्रणाली को लागू किया गया है। पर वो शिक्षा प्रणाली कितना महत्वपूर्ण योगदान आपके सचेतन पर डालती है, तब जाकर के वो सभ्यता बनती है, जब वो आपको उस नियमन में बांध लेती है जिसको तोड़ने की हिम्मत किसी में भी ना हो, उसमें अचेतन बंधा हुआ है तो वो क्रियाशील हो जाता है। वरना शिक्षा केवल अक्षर ज्ञान है, उसके अलावा कुछ नहीं है। अब मैं तीसरी बात कहूंगा, आत्मनियंत्रण के लिए तीसरी बात कहूंगा।
अचेतन की गहराई पर सचेतन की पहुंच हो जाए। समझ रहे हैं? अचेतन की गहराई पर सचेतन की पहुंच हो जाए। जरा बोलो, अंदर से बोलो। अगर बाहर का बिखराव बंद हो गया, जब आप गायत्री मंत्र का जप करना शुरू करते हैं तो बाहर का संसार शुरू हो जाता है। कोई ना कोई घटना आपके मन क्षेत्र में घटना शुरू हो जाती है और उस तरह के विचार उछल कूद मचाने लग जाते हैं। अगर चारों तरफ से आपने अपने सचेतन मन की गति को रोक दिया तो बुद्धि की ताकत अचेतन के अंदर जाकर के समाने लग जाए, खपने लग जाए। जरा एक बार गायत्री मंत्र मेरे साथ दोहरा करके तो देखिए, परंतु पूर्ण एकाग्र होकर के मन की गति को रोक करके और बुद्धि को अंदर ले जाना, अपने हृदय में घुसाना। जो गायत्री मंत्र बोल रहा है उसको अपने हृदय में घुसाना, तो आपको एक अनुभव परक, एक विचार महसूस हो जाए। इसलिए मैं आपसे गायत्री मंत्र का जप कराना चाहता हूं। अपने मन की चारों तरफ की गति को रोकिए, एकाग्र करिए बुद्धि को, यानी कि सचेतन की क्रियाशीलता ही बुद्धि है। बुद्धि को प्रवेश कराइए अचेतन के अंदर। अरे ऐसा समझना जैसे शकरगंदी एक फल होता है, गर्मी उसके अंदर घुसाई जाती है, गर्मी उसके अंदर घुसाई जाती है तो वो कच्चे से पक जाता है, कच्चे से पक जाता है और खाने योग्य हो जाता है। इसी तरह से सचेतन की जो शक्ति है उसको अचेतन के साथ संयोग कराएं, उसमें मिलवाएं, वो शक्ति उसके अंदर जाकर के समा जाए, खप जाए। मेरे साथ गायत्री मंत्र दोहराना। दोबारा से कह रहा हूं, चारों तरफ से अपने आप को एकाग्र करिए, एकाग्र करिए और मेरे साथ दोहराइए। ओम भूर्भुवः स्वः तस्य वितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। अंदर से देखो, अब अनुभव करो जो आपने महसूस किया, प्रभाव कहां पर गया। ये आपके आंतरिक क्षेत्र यानी कि अचेतन मन को जाकर के प्रभावित करेगा और उस ऊर्जा को, गर्मी को जो आपने गायत्री मंत्र के द्वारा पैदा की है वो आपके अचेतन में भरने लग जाएगा। परंतु रुचि पैदा हो गई क्या? अगर उसमें कौन सी रुचि, सचेतन की ताकत अचेतन में चली जाए, ये रुचि आपके अंदर पैदा हो जाए, जब ये खपने लग जाएगी तो बाहर की ऊर्जा अंदर जाने लग जाएगी और उस ऊर्जा के अंदर जाने से अंदर की शक्तियां जगने लग जाएंगी। मुझे बताओ, एक दिन आप ही थे कि आपका पाचन तंत्र इतना मजबूत था कि आपने जो खा लिया वो पच गया। एक दिन आपका मलमूत्र विसर्जन इतना मजबूत था कि जैसा उसका उपयोग करना चाहा वैसा कर लिया। एक दिन आपका जो मैं एक दिन एक एक को क्या गिनाऊं, आपके आंतरिक शक्तियां इतनी मजबूत थीं कि अपने जीवन का हम जैसा चाह रहे थे दुरुपयोग कर रहे थे, सदुपयोग नहीं बोला है, परंतु अब आकर के शक्ति इसलिए क्षीण हो गई कि इस पर चेतन मन का कोई कंट्रोल नहीं है। अचेतन की जो व्यवस्था थी वो अस्त व्यस्त हो गई और अस्त व्यस्त होकर के क्योंकि वो खुद सुसुप्त अवस्था में पड़ा है, तो जो आपकी सचेतन क्रियाशीलताएं थी वो भी सुसुप्ति अवस्था के अंदर यानी कि कमजोर पड़ती हुई चली गई। अगर आप उन क्रियाओं को मजबूत करना चाहते हैं तो गायत्री मंत्र का सहारा ले लीजिए और अचेतन को शक्तिशाली बना दीजिए।
डायबिटीज कहां गई, बीपी कहां गया, रक्त का में जो भी कमियां थी वो सब कहां गई, आपको पता ही नहीं लगेगा कहां चली गई, क्योंकि शक्ति के स्रोत अंदर हैं और वो आपने खोल लिए। गायत्री मंत्र को सहारा बना करके आपने खोल लिए। मैं ये कह रहा हूं, गायत्री शक्ति वो शक्ति है जिसका अभी किसी को पता ही नहीं है। इतनी बड़ी ताकत गायत्री शक्ति है जिसका जीव से वर्णन नहीं किया जा सकता। परम पूज्य गुरुदेव ने कहा है वो नियामक है, वो न्याय करती है, वो पूरी दुनिया को चलाती है, वो सबके साथ भला करती है। सच देखो, अगर उस शक्ति के साथ हम जुड़ जाएं, और जुड़ तभी सकते हैं जब बाह्य क्षेत्र में जो हमारे विचार काम कर रहे हैं ये आंतरिक क्षेत्र में काम को करने लग जाएं। सामान्यतः शरीर का संचालन क्रम प्रकृति की प्रेरणा से चलता है, पर उसमें कई बार विकृतियां ऐसी स्थिति में उत्पन्न होती हैं जिनको सुधारना, चिकित्सा करना, शल्यक्रिया करना भी नहीं बन पड़ता। परिवर्तन के लिए अचेतन के साथ जुड़े हुए तारों को हिला डुला करना पड़ता है, क्योंकि ये क्षेत्र विचार बुद्धि के प्रभाव परिधि से बाहर है। उसमें हेर फेर करने के लिए अचेतन क्षेत्र का आश्रय लेना पड़ता है। यह हर किसी के लिए बस की बात नहीं है। इसे कर सकना उन्हीं के लिए संभव है जो इसकी योग अभ्यास करते हैं। पर यह समझ लेना, अगर ये क्षमता आपके अंदर पैदा होगी तो गुरु कृपा से ही पैदा होगी। दीर्घ जीवन के लिए जीव कोषों को विश्राम देने की आवश्यकता पड़ती है, जैसे शरीर को भी विश्राम देने की आवश्यकता पड़ती है। ये कार्य हृदय और मस्तिष्क की गतिविधियों को कुछ समय के लिए रोक देता है और रोक देने से उसमें संपन्नता पैदा हो जाती है। विचार द्रुत गति से चल रहे हैं, शक्ति का क्षरण कर रहे हैं, परिणाम निकल नहीं रहे हैं, इसलिए आज ये अवस्था बनकर के खड़ी हुई है। ये कार्य हृदय और मस्तिष्क की गतिविधियों को कुछ समय के लिए रोक देने से पैदा हो सकता है। ये विराम सामान्यता मनुष्य के बलबूते के बाहर है। फिर समाधि के अभ्यास से उस स्थिति को प्राप्त किया जा सकता है जिसे अर्ध मृत्यु के समतुल्य ठहराया जा सके। समाधि से योगीजन पुराने शरीर में रहते हुए भी समय समय पर बार बार नवीन शरीर धारण करते रहते हैं। एक ही जन्म में कई जन्मों के जीवन यात्रा के प्रारब्धों को पूरा कर लेते हैं। समाधि स्थिति में बाह्य मस्तिष्क का दबाव अचेतन पर से हट जाता है। ऐसी दशा में महाचेतन के साथ संबंध जोड़ने में सरसता मिलती है और इस स्थिति को जानने, देखने, सुनने, समझने का अवसर मिलता है जो इंद्रिय शक्ति के सहारे संभव हो सक संभव नहीं हो सकता। उस स्थिति को दिव्य दर्शन या अवरोधानुभूति कह सकते हैं। ये बाहर से नहीं हो सकता। अतीन्द्रिय क्षमताओं का क्षेत्र अचेतन है। यदि उसे अवसर मिले उगाने, बढ़ाने का, जगाने का और उसे केंद्रीभूत कर दिया जाए तो ये जितनी भी समस्याएं आपके सामने पैदा हो रही हैं, इन सब का हल आपको मिल जाए। आज की बात को क्योंकि समय पूरा हो चुका है, मैं संपन्न कर रहा हूं, परंतु एक बात को बार बार जोर दे करके कह रहा हूं, केवल सुन लेने मात्र से कार्य पूर्ण नहीं होगा। मेरे साथ साथ अभ्यास भी आपको करना पड़ेगा। जैसा अभी आपको बताया, गायत्री मंत्र जप करवा करके बताया गया, इसी भाव को लगा करके आप गायत्री मंत्र का जप करिए तो बाहर की शक्ति अंदर खपती जाए, बाहर की शक्ति अचेतन में खपती जाए। ढूंढिए अपने अचेतन को, जो हृदय स्थान है आपका, उसमें बाहर की शक्ति खपती जाए, ऐसे विचार शुरू हो जाएं। आज की बात संपन्न। ओम शांति ही शांति ही शांति ही।